हेलो दोस्तों, welcome all. हाँ दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन, जब कोई भी एग्ज़ाम आपसे आपका एक से ज़्यादा शिफ्ट में होता है तो आपके मार्क्स को नॉर्मलाइज किया जाता है। तो इस वीडियो में हम देख लेते हैं दोस्तों नॉर्मलाइजेशन कैसे होता है एंड कौन-कौन से फैक्टर्स, कौन-कौन सी चीज़ों पर डिपेंड होता है कि आपके मार्क्स कम होंगे या ज़्यादा होंगे। क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के बाद दो, दो फैक्टर्स हो सकते हैं, दो कंडीशंस हो सकती हैं। एक तो आपके मार्क्स बढ़ सकते हैं या आपके मार्क्स कम हो सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपके शिफ्ट में कैंडिडेट्स के कैसे मार्क्स आए हैं। तो हम डिटेल में स्टडी कर लेंगे, डिटेल में उसको स्टडी कर लेंगे दोस्तों कि किस फैक्टर पर डिपेंड करता है, क्या फॉर्मूला है। साथ ही साथ हम कुछ एग्जांपल्स देख लेंगे कि यदि आपका पेपर टफ होगा तो क्या हो सकता है एंड इजी होगा तो क्या फैक्टर्स होंगे। तो दोस्तों दोनों चीज़ों को अच्छे से डिस्कस कर लेंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करिए, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन दबाएँ ताकि आगे की सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे normalisation formula, standard normalisation formula जो मैक्सिमम एग्जाम्स में यूज़ होता है, चाहे एनएचएम का एग्ज़ाम्स हो, चाहे रेलवे का एग्ज़ाम हो, चाहे एसएससी का एग्ज़ाम हो। ये एक स्टैंडर्ड गवर्नमेंट ने फार्मूला रिलीज़ किया है एंड इसी फार्मूले के बेस पे आपके एग्ज़ाम के मार्क्स नॉर्मलाइज होते हैं यदि बहुत सारी शिफ्ट्स में आपका एग्ज़ाम हुआ है तो। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे जो फॉर्मूला है दोस्तों, यहाँ पे ये जो है ये है आपका फाइनल नॉर्मलाइज्ड मार्क्स, मतलब आपका नॉर्मलाइजेशन होने के बाद आपके फाइनल मार्क्स क्या होंगे। तो यहाँ पे जो फैक्टर्स है वो पहले हम देख लेते हैं क्या-क्या वेरिएबल्स होते हैं जिसमें नॉर्मलाइजेशन आपका डिपेंड करता है। तो सबसे पहली चीज़ है हमारे पास actual marks secured by candidate. आपका एक्चुअल मार्क कितना हुआ है। यदि जैसे आपका एग्ज़ाम हुआ hundred out of, raw mark बोलते हैं जिसको, मतलब आपका 100 आउट ऑफ आपने 70 क्वेश्चंस किए, नेगेटिव मार्किंग सब कुछ हो के यदि आपके जो भी मार्क्स हुए हैं वो रॉ मार्क्स है, आपका एक्चुअल मार्क्स है, तो ये एम आई जे आपका हो जाएगा एक्चुअल मार्क। सेकेंड चीज़ है average marks of top 0.1% of candidate considering all section, मतलब जितने भी शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ है, चाहे 2 शिफ्ट में, 3 शिफ्ट में, 4 शिफ्ट में, ठीक है, 7 शिफ्ट में, तो सारे कैंडिडेट्स के मार्क्स को इकट्ठा किया जाएगा एंड उसका टॉप 0.1%, मतलब दस हज़ार कैंडिडेट्स ने एग्ज़ाम दिया तो टॉप 100 कैंडिडेट्स का एवरेज निकाला जाएगा। तो ऑब्वियस है टॉप 100 कैंडिडेट्स का एवरेज ज़्यादा ही आएगा, तो ये होगा दोस्तों टॉप 100 कैंडिडेट्स का एवरेज। ठीक है, ये मैंने एक एग्जांपल लिया है एंड ये जो ग्रीन कलर में मार्क्स शो हो रहे हैं ये एज एन एग्जांपल आपको बता रहा हूँ। तो क्या हो जाएगा दोस्तों, टॉप 0.1% कैंडिडेट्स सारे शिफ्ट के मिला के, ठीक है, ये कोई आपके शिफ्ट का नहीं है, सारे शिफ्ट के मिला के। थर्ड वेरिएबल होता है दोस्तों sum of mean and standard deviation marks of the candidates in the paper considering all session.
जितने भी कैंडिडेट्स हैं उन सब कैंडिडेट्स के मार्क्स को, सारी शिफ्ट के कैंडिडेट्स के मार्क्स को एक लिस्ट बनाई जाए तो उनका मीन निकाला जाएगा। मीन मतलब दोस्तों एवरेज, ठीक है, एवरेज निकाला जाएगा कि किसी कैंडिडेट का 80 नंबर भी आए, किसी का 10 नंबर भी आए हैं, बट सारे कैंडिडेट्स का एवरेज निकाला जाएगा। एंड उस एवरेज और स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन मतलब होता है दोस्तों एवरेज से कितना कम या ज़्यादा है। जैसे एवरेज 50 आया एंड किसी कैंडिडेट का 10 है, तो वो जो स्टैंडर्ड डेविएशन हो गया उसका कितना हो जाएगा दोस्तों, 40 नंबर का, ठीक है। तो मीन मतलब एवरेज और स्टैंडर्ड डेविएशन का प्लस सारे कैंडिडेट्स का, ठीक है। फिर नेक्स्ट दोस्तों आ जाता है variable average marks secure by top 0.1% candidate in your session. मतलब आपने जिस शिफ्ट में एग्जाम दिया है उस शिफ्ट के 0.1%, मतलब आपके शिफ्ट में यदि 1000 लोगों ने एग्जाम दिया है तो आपके शिफ्ट के 0.1% हो जाएगा 10 कैंडिडेट्स, ठीक है। 10 कैंडिडेट, टॉप 10 कैंडिडेट्स का एवरेज मार्क्स, ठीक है। लास्ट हमारे पास होता है sum of mean and mean and mean marks and standard deviation of your session, मतलब आपके सेशन का मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन, मतलब आपकी शिफ्ट का मीन क्या रहा और स्टैंडर्ड डेविएशन क्या हुआ। अब दोस्तों ये अभी थोड़ा सा आपको कन्फ्यूजन लग रहा होगा, अब मैं आपको इसको सिंपल भाषा में आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे क्या होगा एकदम सिंपल लैंग्वेज में आपको समझ में आएगा। कुछ चीज़ें सब कैंडिडेट्स के लिए कॉमन रहेगी, ठीक है, चाहे किसी भी शिफ्ट में उसने एग्जाम दिया। कौन कौन सी देख लेते हैं पहले। पहली चीज़ जो कॉमन रहेगी वो रहेगी average marks of all top 0.1% of candidate considering all session. सारे सेशन का है तो हर कैंडिडेट के लिए ये चीज़ सेम कॉमन रहेगी। तो ये कहाँ आ गई, M G T, M G T दोस्तों ये रहा एम जी टी। तो जिस पे मैंने रेड में मार्क किया है वो सारे कैंडिडेट्स के लिए कॉमन रहेगा और वो चेंज नहीं होगा चाहे किसी भी शिफ्ट का कैंडिडेट हो। सेकेंड है sum of mean and standard deviation of marks of candidate in all session, ठीक है, एम जी क्यू, क्योंकि ये भी ऑल सेशंस का है, आपकी शिफ्ट से रिलेटेड नहीं है, तो सारे सेशन का है, सारी शिफ्ट्स का है, तो ये भी क्या होगा दोस्तों, कांस्टेंट रहेगा, एम जी क्यू ये कांस्टेंट रहेगा, ठीक। तो देखो ये दो चीज़ें कांस्टेंट है सभी के लिए, तो उससे आपके मतलब हर कैंडिडेट का अलग-अलग नहीं होगा, ये एक कॉमन चीज़ होगी। उसके बाद आपका जो वेरी, वेरी करेगा ये तीन चीज़ें करेगा, आपके रॉ मार्क्स, आपकी शिफ्ट का 0.1%, टॉप 0.1% का एवरेज मार्क्स एंड आपका शिफ्ट का sum of standard deviation and average, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, यदि आपका पेपर टफ हुआ, ठीक है, यदि आपका पेपर टफ हुआ तो आपके, आपकी, अ, शिफ्ट के कैंडिडेट्स के एवरेज मार्क्स कम होंगे।
ठीक है, एवरेज मार्क्स कैसे निकलते हैं? जैसे हमने बोला कि दस बच्चे हैं, किसी दस, चलो पाँच बच्चे हैं, हम इजी क्वेश्चन ले लेते हैं। पाँच बच्चे हैं, दस नंबर का पेपर हुआ, किसी का दो नंबर आया, किसी का तीन नंबर आया, किसी का पाँच नंबर आया, किसी का सात नंबर आया और किसी का छः नंबर आया। ठीक, ये पाँच कैंडिडेट्स के मार्क्स आए। यदि पेपर टफ था तो किसी के नौ या दस नंबर नहीं आए, तो इसका एवरेज कैसे निकालेगा? इनको सबको ऐड कर दो, सात सात तीन दस, पाँच पंद्रह, सोलह सत्रह, सत्रह और छः ट्वेंटी थ्री, तो twenty three divided by five, ठीक है, ट्वेंटी थ्री डिवाइडेड बाय फाइव। तो इसका एवरेज क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका एवरेज क्या हो जाएगा? इसका एवरेज हो जाएगा दोस्तों, इसका एवरेज हो जाएगा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है, three point zero, four point six इसका एवरेज हो जाएगा। तो यदि पेपर टफ है आपका, यदि पेपर टफ है तो आपका, आपकी शिफ्ट का एवरेज क्या आएगा? कम आएगा। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, जो लास्ट वाला पार्ट हमने बताया है, ये यदि आपका पेपर टफ है तो हमने एवरेज कम ले लिया, एवरेज हमने सिक्सटी लिया है, ठीक है। यदि एवरेज कम है तो आपका, यदि आपका एवरेज कम आएगा, यदि आपकी शिफ्ट का मार्क्स कम है एंड टफ है। तो दोस्तों यदि आपका सिंपल सा फंडा था, यदि आपका पेपर टफ आएगा तो आपकी शिफ्ट का एवरेज एंड स्टैंडर्ड डेविएशन का सम कम रहेगा। तो आप देख सकते हैं ये जो है ये है हमारा M I Q. M I Q क्या कहाँ आता है दोस्तों? यहाँ पे आता है और यहाँ आता है, ठीक है। यदि ये कम रहेगा, ये, ये, ये कम रहेगा तो ये घट रहा है इसमें से, तो जितना ज़्यादा आपका सम, आपकी शिफ्ट का एवरेज कम रहेगा उतना ज़्यादा आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज़ आप पे डिपेंड करता है, एक तो आपके मार्क्स, एक्चुअल मार्क्स। देखो एक्चुअल मार्क्स में से आपके एवरेज मार्क्स यहाँ पे घटाए जा रहे हैं, तो जितना एवरेज कम होगा उतना ज़्यादा आपका स्कोर होगा, मतलब उतने मार्क्स आपके बढ़ेंगे, और जितना आपका एवरेज ज़्यादा होगा, ठीक है, उतने मार्क्स आपके कम बढ़ेंगे। यदि पेपर इजी रहा तो ये एवरेज आपका ज़्यादा रहेगा। अब दोस्तों एक हम एग्जाम्पल से पूरा समझ लेंगे तो आपको और समझ में आ जाएगा कि कैसे मेरे मार्क्स कम या ज़्यादा हो सकते हैं। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों, ये मैंने एक सैंपल लिया था जो आपको प्रीवियस सेशन में भी आपको, आपको बताया मैंने कि कौन सा, कौन सा मार्क्स किसको डिपिक्ट कर रहे हैं। अब देखिए दोस्तों, ये मेरे मार्क्स है, ठीक है, ये रॉ मार्क्स है मेरे, मेरी शिफ्ट में मेरे इतने मार्क्स आए हैं, ठीक, और ये मेरी शिफ्ट का एवरेज है, ठीक। तो यदि मैंने अभी बताया एवरेज कम रहेगा तो आपके मार्क्स बढ़ने की संभावना रहेगी, ठीक। अब ये दोनों चीज़ तो सभी कैंडिडेट्स के लिए कांस्टेंट है, ठीक है, सभी कैंडिडेट्स के लिए कांस्टेंट है। ये मेरी शिफ्ट का एवरेज है और ये मेरी शिफ्ट के टॉप 0.1% कैंडिडेट्स का एवरेज है, ठीक है। तो मेरी शिफ्ट में यदि मेरा पेपर टफ है तो मेरे टॉप 0.1% कैंडिडेट्स का एवरेज भी कम रहेगा, क्योंकि सभी कैंडिडेट्स के मार्क्स कम आएंगे ना। आपको टफ लगा है तो सभी कैंडिडेट्स को टफ है, तो ये भी कम आएगा। तो अभी देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पे टफ वाले कंडीशन में कितने मार्क्स आ सकते हैं आपके। तो 76 माइनस 72, तो ये 4 आया, 4 डिवाइडेड बाय 65 माइनस 60, ये 5 आया, मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी 70 माइनस 60, तो ये आ गया 10 प्लस 72, समझा, ठीक। इसको फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फोर इंटू टू, फोर टू ज़ा एट, मतलब एट प्लस सेवेंटी टू कितना हो गया दोस्तों, 80 मार्क्स। देखो इनका पेपर टफ था, इनके मार्क्स आए थे 72, बट Normalization के मार्क्स इनके कितने हो गए, 80। मतलब Normalization के बाद इनके मार्क्स 80 मार्क्स हो गए, मतलब इनके आठ नंबर, आठ नंबर बढ़ गए हैं दोस्तों। तो आपको ये ध्यान रखना है कि 8 से 10 नंबर भी आपके कम या ज़्यादा हो सकते हैं, डिपेंड करता है आपका पेपर इजी था या टफ था। इजी होगा तो सिंपल सी बात है, आपका पेपर इजी होगा तो आपके शिफ्ट के मार्क्स दोस्तों, आपके शिफ्ट के जो मार्क्स होंगे एवरेज मार्क्स वो कम होंगे और टॉप 0.1% कैंडिडेट्स के एवरेज मार्क्स भी कम होंगे, ठीक है। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा टफ शिफ्ट था, मेरा इजी शिफ्ट था। जो भी शिफ्ट होगा उसके हिसाब से इन्होंने ये फॉर्मूला डिज़ाइन किया है एंड इस फॉर्मूले के हिसाब से आपका Normalization के मार्क्स होंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये पूरी डिटेल आप बहुत ध्यान से एक एक लाइन को पढ़ेंगे ना, रिपीट करके पढ़ेंगे, आप कंफ्यूज मत होइएगा। बट इसमें मैंने पूरा डिटेल में आपको एग्जाम्पल के साथ बता दिया है, आप ध्यान से इसको समझ लेंगे तो आपको पता पड़ जाएगा कि मेरे मार्क्स का Normalization कैसे होगा। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आगे की सारी अपडेट्स आपको मिलती रहे। ये था Normalization के रिगार्डिंग। जैसे ही आगे कुछ अपडेट आता है, जैसे ही आगे कुछ नया नोटिफिकेशन आता है, मैं आप तक वीडियो पहुँचा दूंगा। तो दोस्तों all the best and have a good day.